Hi everyone, मैं आपका दोस्स आहिल सुवागत करता हूँ अपने चैनल पे, आज आ रही है Tech News No.50, sorry for that काफी दिनों से Tech News नहीं आ पाइक बहुत काम तक क्योंकि मैं आ रहा हूँ, इंडिया 18 तारीक को तो उसकर के मेरी Tech News काफी रह गई, तो आज शुरू करते हैं बड़िया बड़िय Tech News और देखते हैं क्या है खास, तो पहरी न्यूस की बात कीज़े तो वीवो, वीवो S5 आ रहा है जो 14 तारीक को, उसमें 6.4, 4 इंच की स्क्रीन होगी, 48 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल का, रेर कैमरा होगा, फ्रंट कैमरा क्योंकि इस तारा, 16 तारीक को मैं निकल जाऊंगा, तो मेरे साब से अगर इसकी से 1818 के बाद हुई, तो मैं आपको नहीं दिखा बहूंगो, इसकी अन्बोक्स नी, बागे देखते हैं, फोन कैसा होगा, लास्ट टाइम जो आया था, S1 काफी बढ़ी अलगा था मुझे, देखते हैं, इस बार कैसा होगा, नेक्स्ट न्यूस की बात कीजाए, तो सोनी सेंसर, जी हाँ, सोनी का सेंसर आ रहा है, IMX 686, 26 नवेंबर को, जी हाँ, काफी देर से सैंसन के आ रहे है, 64 मेगा पिक्सल के कैमरे के सेंसर के साथ, मगर सोनी नहीं आ रहा था, तो शाओनी न अनॉंस कर दिया है, कि उनका निया सेंसर आ रहा है, मुस्ली ओनर वी 30 जो 26 नवेंबर को चांसिस हैं, रिलीज होने के, लाँच होने के, उसके साथ ही आ सकता है, तो देखते हैं, जब तक आता है, क्या कमाल करेगा, लास्ट येर जो 48 मेगा पिक्सल का कैमरे सेंसर था, उस किसी ने मेरा सारा कंप्यूटर का सेट अप हिला दिया है, तो निक्स न्यूस की बात की जाए, तो ओनर वी 30 जी हाँ, ओनर वी 30 और वी 30 प्रो आ सकते हैं, 26 नवेंबर को लाँच हो सकते हैं, काफी एकसाइटमेंट इस फोन की डबल, डूल पंच होल मिलेगा, और काफी ब इस बॉक्सिंग तो मैं दिखा ही दूँगा, नेक्स न्यूस की बात की जाए, तो शाउमी की, शाउमी फोल्डेबल फोन, जी हाँ, शाउमी का एक फोल्डेबल फोन का एक पेटेंट फाइल हुआ है, एक टाइगर मोबाल डॉट कम, उन्होंने ये न्यूस दिया है, इन् पांच कैमरे, वो भी पॉप अप के साथ, जी हाँ, पॉप अप कैमरे में, पांच कैमरे होंगे, वही आप रेयर में यूज़ करते हैं, वही आप फ्रंट में कर सकते हैं, तो देखने में बड़िया कंसेप्ट लग रहा है, देखते हैं, शाउमी का फोल्डेबल फोन कब पहले एक बहुत पहले टीजर आया था, शाउमी फोल्डेबल फोन का, मर उसका कुछ बना नहीं शायद, अब ये नया पेटेंट कहरे हैं, आया है, देखते हैं, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ शाउमी फोल्डेबल फोन के लिए, तिक तेक जब भी आता है, कब आता है, मैं आपको उसके बारे पता दूँगा, नेक्स्ट न्यूस भी है, शाउमी की, शाउमी इलेक्रिक बाइक, जी हाँ, शाउमी ने इलेक्रिक बाइक भी लॉंच कर दी है, मोल लिंक इलेक्रिक कंपनी के साथ मिलके, बही देखने में काफी बड़िया लग रही है, ये बाइ नेक्स्ट न्यूस की बाद किया है, मिक्स 4, जी हाँ, मिक्स 4 आएगा, स्नापड्रेगन 865 के साथ, नेक्स्ट मंथ, क्वाल कॉलम अपना नया प्रोसेसर लॉंच करेंगे, कहने हैं, तीन तारीक से पांच या साथ तारीक तक ये प्रोसेसर लॉंच हो जाएगा, उसके बा बराबर आगया है, चार्जर उसका जाधा तेज है, तो कह रहे हैं, ये भी उससे बढ़िया होगा, तो देखते हैं, मिक्स 4 कितनी टकर देता है, पी 40 को जो फेबुरी में आने के चांसे हैं, क्या कमाल करता है, मैं काफ़े एक्साइटिन हूँ कह रहे हैं, 90 हर्ट का रिफ आप रगन 865 के साथ, साथ में मिल सकता है, 120 हर्ट का रिफ्रेश रेट, तो देखते हैं, मीट हैं, जब भी आता है, अपसकी इंबॉक्सिंग तो आपको इस चैनल पे मिली जाएंगी, तो लास्ट न्यूस की बात कीज़े तो Redmi K30 Pro, जी हाँ, Redmi K30 Pro, मोस्ट प्रभविल भी चांसे हैं, दिसेंबर में आने के लिए, और कह रहे हैं, इसमें शाओमी लाएगा 65 वाट का चारजर, रेल्मी X2 Pro में आ गया है 50 वाट का, रेनो एसमें आ गया 60 वाट का, तो बही शाओमी कहता है, हम पीछे क्यों हो रहा है, तो शाओमी उनको टककत देने के लिए ला रह मैंने कुछ शाओमी का चोड़ा-मोड़ा समान लिया है, जैसे यह, क्या कहते हैं, जो भी कहते हैं, तो यह नाइट बोड का थोड़ा चोड़ा-मोड़ा समान है, अगर आप इसके इंबोक्सिंग देखना चाहते हैं, तो प्लीज मुझे बोल में बता दीजे, मैं इसकी इ बनाते हैं, सैंबल करते हैं, और एक ब्लैकबोर्ड लिया है मैंने शाओमी का, यह काफी देर से मैं लेना चाहता था, तो मुझे मिला नहीं था, तो मैंने चार-पांच प्रोड़क्स लिये हैं शाओमी के, अगर आप देखना चाहते हैं, इनकी अन्वाक्सिंग, तो झाल, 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